आज हम बनाने वाले हैं dal khichdi, जो बहुत ज़्यादा हेल्दी है और इसके साथ साथ ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। कभी ऐसा होता है कि जिस दिन हमने तेल मसाले का इस्तेमाल ज़्यादा कर लिया तो उसके कल होके हम khichdi बना लेते हैं ताकि वो मेंटेन हो जाए। और khichdi इतनी ज़्यादा चटपटी होती है कि हर किसी को पसंद आता है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूँ आयशा, आप सभी का welcome है cooking with ApS में। तो चलिए चटपटी khichdi बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर एक कप चावल ले लिया है और एक कप दाल, दोनों को बिल्कुल बराबर रखना है। दाल जो हमने लिया है वो मूंग की दाल है और चावल अरिया चावल है। जो छोटे दाने का चावल होता है बस वही चावल है। दाल और चावल दोनों को बिल्कुल बराबर लेना है। तो ये कटोरी से हमने दोनों को एक एक कटोरी लिया है। आप भी कोई भी मेज़रमेंट कप या कटोरी से ले सकते हैं। हाँ, लेकिन दाल कम नहीं होना चाहिए। दाल कम रहेगी तो khichdi अच्छी नहीं बनेगी। इसे अच्छे से धुल लेना है। धुलने के बाद पानी में दस मिनट के लिए छोड़ देना है, ज़्यादा नहीं छोड़ना है। अगर आप बॉयल चावल में बना रहे हैं तो उसमें आधा घंटे के लिए चावल को छोड़ सकते हैं। तो चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने एक कुकर ले लिया है। कुकर में सबसे पहले डालेंगे चावल। अब जो मूंग दाल हमने धुल के रखा है उसे डाल देंगे। इसी के साथ साथ हम एक मीडियम साइज़ का आलू डाल देंगे। तो एक आलू लेना है मीडियम साइज़ का, उसे अच्छे से धुलने के बाद छोटे टुकड़े में काट लेना है। और यहाँ पर हमने ले लिया है एक छोटा साइज़ का प्याज, इसे बारीक काट लिया है, इसे भी डाल देना है। एक छोटा साइज़ का टमाटर, इसे भी छोटे टुकड़े में हमने काट लिया है। और इसी के साथ साथ तीन हरी मिर्चें, तीन लहसुन की कलियां, जो हमारी khichdi को बहुत अच्छा फ्लेवर देता है। और इसमें कुछ खड़े गरम मसाले ऐड करेंगे, जैसे एक दालचीनी, एक बड़ी इलायची, एक छोटी इलायची और एक लौंग। अब इस पॉइंट पर डालेंगे हम पानी। तो सवा लीटर हमने पानी लिया है और उसे डाल दिया है। हमें बाद में पानी की ज़रूरत नहीं पड़ी है। अगर आपको पड़े तो आप पानी गर्म करके अलग से और इसमें डाल सकते हैं। पानी डालने के बाद हमने एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी ऐड किया है, बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है। और नमक पसंद के मुताबिक। लीड लगाने के बाद इसे हम फ्लेम पर चढ़ा देंगे। एक सीटी आने तक फ्लेम को हाई रखना है, फिर फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है। और लो फ्लेम पर हमने इसे कम से कम 15 से 16 मिनट के लिए पका लिया है। ये देखिए हमारी khichdi बहुत अच्छे तरीके से गल चुकी है। khichdi का जो टेक्सचर है इसी तरीके का होना चाहिए। बहुत ज़्यादा दाने जो दिखते हैं वो खाने में khichdi अच्छी नहीं लगती है। अब इसे और भी टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पर हमने दो बड़ा चम्मच देसी घी ले लिया है, फ्लेम को ऑन कर दिया है। जैसे तेल गर्म हो वैसे एक छोटी चम्मच साबुत जीरा, दो चुटकी हींग डाल देना है, एक लाल मिर्च एक या दो डाल सकते हैं, तीन लहसुन की कलियां जिसे मोटा मोटा काट लेना है और नौ से दस करी पत्ते डालने के बाद कुछ सेकंड के लिए हम इसे चला लेंगे। जैसे इसका कलर चेंज हो वैसे इस पॉइंट पर हम प्याज डाल देंगे। तो एक छोटा साइज़ का हमने प्याज लिया है, उसे बारीक काट लेना है और डालकर इसे फ्राई कर लेना है। अगर आप वेट लॉस के लिए ये khichdi बना रहे हैं तो आप इसमें तड़का नहीं मारें, बिना तड़का की आप khichdi खाइए, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। आप देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज हो रहा है, इसे बिल्कुल गोल्डन नहीं करना है। तो इस पॉइंट पर हम टमाटर ऐड कर देंगे। तो एक छोटा साइज़ का हमने टमाटर लिया है, उसे भी बारीक काट लिया है। इसे डालने के बाद हम इसे भी फ्राई कर लेंगे।
और हाँ, किसी को भी घर में पेट में दर्द हो तो इस खिचड़ी को आप बनाकर खिला सकते हैं, लेकिन हाँ, इस तड़का को आपको खिचड़ी में नहीं लगाना है। तो टमाटर डालने के बाद हमने दो मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। उसके बाद हम इसे खिचड़ी में डाल देंगे। अब घर में किसी को वेट कम करना हो या किसी को पेट में दर्द हो या फिर किसी को चटपटा खाने का मन करे तो इस खिचड़ी को बहुत आसानी से बना सकते हैं। आपने देखा कि इसे कितना ज़्यादा आसान था बनाना और ये फटाफट बनकर तैयार भी हो जाती है। हमें घंटों किचन में खड़े होने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये तैयार हो गई है। तो अब इसे खाने के लिए हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं कि इस खिचड़ी का टेक्सचर कितना ज़बरदस्त तैयार हुआ है और ये कितना ज़्यादा टेस्टी बना है। आप लोग एक बार ज़रूर बना कर देखिए और ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है, तो आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइए। सिंपल, इजी और हेल्दी dal khichdi बनकर रेडी हो चुकी है। Thanks for watching. फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए लेती हूँ इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।